आज हम लोग जानेंगे कि अपने डोमेन्स को कैसे ट्रांसफर करना है एक डोमेन रजिस्ट्रार से दूसरे डोमेन रजिस्ट्रार की ओर। एंड मैंने पूरा प्रोसेस समझाया है, किस टाइप के मेल्स आते हैं, कितना टाइम लगता है, कितना चार्जेस लगते हैं, full process A to Z आज के इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। हाय गाइज, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं होस्टिंग, VPN और बाकी डिजिटल टूल्स के रिव्यूज़ करता रहता हूँ। तो आज मैं आप लोगों को डोमेन मैंने अपना एक ट्रांसफ़र किया है, namecheap से लेकर के dynadot पे मैंने उसे डाला है। मैं एक्चुअल में बेस्ट डोमेन रजिस्ट्रार के ऊपर एक वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं हर डोमेन रजिस्ट्रार को टेस्ट करके देख रहा हूँ, तो इसलिए मैंने dynadot पे उसे डाला है। एंड जो भी मेरा प्रोसेस था वो मैंने पूरा एक वीडियो में रिकॉर्ड कर लिया है अपना, कौन कौन से मेल्स आए, कितने टाइम बाद मेरे पास मेल्स आए एंड कितना टाइम उसमें लगा। तो बेसिकली 3 स्टेप्स रहते हैं इसमें। पहला स्टेप ये रहता है कि जो भी आपका जहाँ भी डोमेन है, मान लो मेरा डोमेन namecheap पे था, पहला प्रोसेस ये रहता है कि उसको अनलॉक करना रहता है। एक बार आपका डोमेन अनलॉक हो गया, यूजुअली 5 मिनट के अंदर हो जाता है, उसके बाद आपको वहां से एक ऑथराइजेशन कोड लेना है। ये है स्टेप 2। ऑथराइजेशन कोड लेने के बाद जो भी आपकी डेस्टिनेशन वेबसाइट है, जैसे मुझे dynadot पे चाहिए था तो मैं जाऊंगा dynadot पे, वहां पे मैं ट्रांसफर पे जाऊंगा एंड वहां से उनका ट्रांसफर परचेस कर लूंगा। वहां पर मुझे ऑथराइजेशन कोड देना पड़ेगा। बेसिकली जब आप लोग domain transfer परचेस करोगे तब आपको ऑथराइजेशन कोड देना पड़ेगा। सो उसके बाद आप लोगों को करना है वेट। तो अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ अपनी स्क्रीन के ऊपर एंड पूरा प्रोसेस वहां पर एक्सप्लेन करता हूँ।
सो ये मेरा एक डोमेन है जो कि namecheap के ऊपर है। मैं इसे ट्रांसफ़र करूँगा dynadot के ऊपर। दोनों पे मैंने अकाउंट बना दिया है। ये रहा मेरा डोमेन, ये अभी जून 24 को एक्सपायर होने वाला है। आज की डेट है 28 मई। एटलीस्ट 2 हफ्ते एक्सपायरी डेट से पहले आप लोगों को इसे ट्रांसफ़र करना चाहिए। 2 हफ्ते का आप लोगों को बफर पीरियड रखना चाहिए। तो मेरे पास 2 हफ्ते से ज़्यादा यहाँ पर है तो मैं इसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो ये रहा एंड मैं यहाँ पे जाऊँगा, जो भी आपका ट्रांसफ़र पेज है, देखो सब में प्रोसेस यही रहेगा, इंटरफेस अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे मुझे your domain का अपना नाम डालना है एंड ऑथराइजेशन कोड डालना है। तो ये रहा मेरा डोमेन। मैं जाऊँगा शेयरिंग एंड ट्रांसफ़र पे एंड हर वेबसाइट के लिए अलग अलग रहेगा इंटरफेस। मैं यहाँ नीचे आ जाऊँगा एंड यहाँ पे सबसे पहले मुझे डोमेन को अनलॉक करना पड़ेगा। 2 स्टेप्स रहते हैं, पहले डोमेन को अनलॉक करना है, फिर आपको इसका ऑथराइजेशन कोड मिलता है। तो मैं इसको यहाँ पे अनलॉक करूँगा पहले। ये अनलॉक हो गया, ठीक है, डोमेन अनलॉक सक्सेसफुली। अब मेरे को यहाँ पे इसका ऑथराइजेशन कोड मिलेगा। Why are you transferring, ठीक है, प्राइसिंग, ठीक है, renewal, it's okay to contact me, नहीं मेरे को नहीं करना कॉन्टैक्ट, सेंड कोड। सो अभी मेरे मेल पर ये कोड आ जाएगा। सो ये मेरा ऑथराइजेशन कोड आ गया है, ऑथराइजेशन कोड भी आ गया, Domain name भी इन्होंने बता दिया। तो मैं ऑथराइजेशन कोड को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर मैं अपना Domain name डाल दूंगा, फिर यहाँ पर ऑथराइजेशन कोड पेस्ट कर लूँगा। इसके बाद मैं ट्रांसफ़र पे यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड ठीक है, अब ये मुझसे कार्ड पे मेरा ऐड हो गया। अभी मुझे व्यू कार्ड पे जाने को बोल रहा है, मैं व्यू कार्ड पे जाऊँगा और ठीक है, मेरे पास एक प्रोमो कोड भी है, प्रोमो कोड मैं ऐड कर दूंगा यहाँ पर। जैसे अभी देख रहे हैं प्रोमो कोड चल रहा है अभी, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा COMTRANS4 apply.
तो मुझे transfer के लगेंगे अराउंड $8। अब मैं यहाँ से चेकआउट करूँगा। सो यहाँ पर मैंने अपनी कार्ड डिटेल्स डाल दी। अब मैं सबमिट ऑर्डर पे क्लिक कर दूंगा। सो मुझे इस टाइप का ईमेल आ गया, your order has been submitted and will be process soon. तो अब dynadot यहाँ पे अपनी तरफ से देखेगा ऑथराइजेशन कोड सही है कि नहीं है, डोमेन अनलॉक है कि नहीं है, फिर वो transfer का प्रोसेस स्टार्ट कर देगा। इसके बाद मुझे ईमेल आएगा, ईमेल भी मैं आप लोगों से शेयर करूंगा जब भी वो मेरे पास आएगा। सो अभी मेरे पास यहाँ पर dynadot की तरफ से ईमेल आ गया है कि ऑर्डर प्लेस सक्सेसफुली हो गया है। इसके बाद ईमेल करेंगे वो लोग namecheap को, वो लोग बैक एंड पे सब कॉन्टैक्ट करेंगे एंड जो भी स्टेटस अपडेट्स होगी वो मुझे मेरे मेल पर आती जाएगी। अब आप लोगों का प्रोसेस खत्म हो गया है, जो भी मुझे आगे आगे मेल्स आएंगे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा।
So transfer process initiate करने के 1 घंटे लगभग बाद मेरे पास ये ईमेल आया जिसमें dynadot ने मुझे कंफर्म किया है कि transfer इनिशिएट हो गया है और namecheap की तरफ से मुझे ईमेल आएगा कि पूरा कैसे करना है transfer. तो आपका जो भी प्रोवाइडर है आपको उनकी तरफ से ईमेल आएगा। कैसा ईमेल आता है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो namecheap की तरफ से इस टाइप का ईमेल आता है कि आपका Domain Name है जिसको transfer के लिए प्रोसेस किया गया है और अगर आप लोगों को कैंसिल करना है तो आप लोग इनको कांटेक्ट कर सकते हो, नहीं करना है तो आप लोगों को अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगले 7 दिनों में मेरा domain transfer ये लोग कर देंगे। तो इन शॉर्ट पहले आप लोगों को डोमेन अनलॉक करना पड़ेगा, फिर आप लोग उसका ऑथराइजेशन कोड लोगे, then authorisation code उनको दोगे जहाँ पे आप लोगों को domain transfer करना है। उसके बाद आप लोग उसका इनिशिएट आपका प्रोसेस हो जाएगा एंड then जहां आप लोगों का ओरिजिनल डोमेन है उनकी तरफ से आप लोगों को ईमेल आएगा कि आपका domain transfer इनिशिएट कर दिया गया है एंड एक हफ्ते के अंदर अंदर वो transfer हो जाएगा। So welcome back guys, I hope आप लोगों को domain transfer समझ में आ गया होगा। namecheap और dynadot दोनों ही अच्छे हैं, दोनों को मैं अपनी लिस्ट में इंक्लूड करूंगा बेस्ट Domain Name registrar के लिए। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो उस वीडियो के लिए तो make sure to subscribe to this channel and hit the bell icon. मैं कोशिश करूंगा कि उस वीडियो को जल्दी ले आऊं। एंड आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.